प्रणाम करें जी यह इसको क्या करें जिसे किसी को रोग है किसी को दर्ध है तो डाक्टर के पास जैए आशी रवाद से नहीं ठीक होता देखो बस वही सबन में नहीं आता है इसी बटकाओं में सब बटक रहे हो कोई जंतुर बांदे का कोई आसी इसलिए तुम सब अच्छ के पूर कर्मों के पाप से हमें दंड मिलता है अशे कर्म करो नाम जब करो माता पीता की सेवा करो purity कि चलो अब है कर सब के लिए करते हैं सब भागते हैं इस बात में कि बाबा जी आशिरवाद रोग रही तो जाओ कभी नहीं होगा कभी नहीं होगा तुम्हारे आचरन ठीक होंगे तब तुम्हारा सब काम बनेगा हां देखो ना खा रहे हैं जीवों को उबाल उबाल करके मांस पी रहें बुद्धी ब्रश्ट होगी और नश्ट होना पड़ेगा क्योंकि आचरण गलत हैं कोई आशिर्वात किसी का काम नहीं करेगा आप अच्छे आचरण करो माता-पिता की सेवा करो परिवाद की सेवा करो समाथ की सेवा करो नाम जब करो सरीर में कुई छुटे-मुटे कस्टा में उनको शेह जाओ आगे चल कर आप देखो कि कैसी उन्नती होती अच्छा होगा मंगल होगा इस ब्रह्मिना ने न किसी के आशिरवाद से कुछ हो जाता है हम आपको पक्की बाद बताते हैं कि आज बाबा के यहां गये थे यह पीठ में दर्द कम हो गया यह तुम्हारा अप हमारे घर के ओश्रम आशिरवाद देने से कई बार का कि अगर तुम सुखी हो जाओ तो हम किसी से नमी लेए चुपचा अपने कमरे में बेठे के वला सिरवाद देते हैं सबको लेकिन नहीं सुखी होगे तुम अपने कर्म से को न काहू के सुख दुख कर दाता और न मात्र भगवान मेरी बात मान लेना उनकी सरण में और नाम जब करो सब भी को जाएगा तुम्हारे भजन से होगा तुम्हारे अच्छे आचरण से होगा तुम्हारी धार्मिक प्रवत्तियों से होगा अब बात ना समझो तो फिर हम क्या कह सकते हैं नहीं यही तुम्हारा जन ने फिराता जाएगा रात है तो दिन आ जाएगा यह क्रम चलता रहता है हमें निरास नहीं होना सुर्वीर युद्धा की तरह में जीना है कायर की तरह नहीं जीना है